Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to our channel. आज हम बनाएंगे Jents Niker और पुराने निकर के अकॉर्डिंग मैं आपको नाप लेकर के और कटिंग करना बताऊंगी। मोस्टली बहुत इजी होगा, ठीक है। तो ये मेरे पास पुराना निकर है और इसके अकॉर्डिंग हम इसकी जो लेंथ है वो कम है तो हम लेंथ ज़्यादा ले लेंगे और बाकी जो इसका मेजरमेंट है वो बिल्कुल ओके है, तो इसके अकॉर्डिंग ही हमें बनाना है। तो यहाँ पे लेंथ देख लेते हैं कि इसकी लेंथ कितनी है। तो इसकी लेंथ हम देख सकते हैं यहाँ पे 17 है और हम 20 बना लेते हैं। इसको 4 फोल्ड में फोल्ड कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 फोल्डेड है और इस तरफ में हमारी फोल्डेड साइड है और यहाँ पे हमारी ओपन साइड है। अब ये से हम इलास्टिक के लिए छोड़ेंगे 3.5 इंच, ये हमने 3.5 इंच का पॉइंट लगा देना है, ठीक है। यहाँ से हम इसकी लेंथ लेंगे, हमें 20 इंच तैयार चाहिए तो ये 20 इंच तैयार का पॉइंट लगा देते हैं। और जो नीचे की फोल्डिंग है जितना भी चाहिए आप उसको एक्स्ट्रा ले सकते हो, 1 इंच 2 इंच आपको जितना भी फोल्ड करना हो। मैं यहाँ पे 1 ही इंच ले रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा ही मोड़ना है। आपकी फोल्डिंग ज्यादा हो तो आप ज्यादा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया हमारा। अब देखिए इसको फिर से नीचे कर लेते हैं इस तरह से, क्योंकि लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा है और आपको दिखाना भी मैंने जूम करके इसलिए आ, आ, पूरा ना भी आई लेंथ में, पर ये जो कटिंग है वो आपको अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ पे देखिए, अब आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे हम ले रहे हैं जहाँ पे हमारा ये जो ऊपर का हमने रबड़ के लिए इलास्टिक के लिए छोड़ा हुआ है, हिप्स का थर्ड भाग लेंगे। हिप्स हमारी 36 और जो भी हो आपकी उसका थर्ड भाग आप कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने 12 इंचेस पे पॉइंट लगा देना है और थोड़ा सा हम सीम के लिए ले लेंगे जितना भी हो हमारा, ठीक है। फिर हम यहाँ से 12 इंचेस नीचे आएंगे, ये मैंने 12 इंचेस पे पॉइंट लगा दिया है, ठीक है। अब हम ये जो पॉइंट लगा ना 12 इंचेस का, यहाँ पे हम 2 इंच ले लेंगे। ये मैंने 2 इंच का पॉइंट लगा करके इसको ऐसे गोलाई लगा दिया है, ये हमने गोलाई लगा दिया है और ये थोड़ा सा सिम का एक्स्ट्रा ले लिया है। इस तरह से हम इसको इस तरह से मिला देंगे और फिर यहाँ पे हम बॉटम्स लेंगे 10 इंच के, तो ये 10 इंच के बॉटम्स हो गए। आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, भाई आपको कितना चाहिए। आप पहले कागज पे कटिंग करके पता लगा लीजिएगा कि मुझे इतनी तो चौड़ाई चाहिए, और पहले जो आप कटिंग करो वो पेपर पे कीजिएगा ताकि आपका जो निकर है वो अच्छे से कटिंग हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने ड्रॉ कर लिया है, ये मेरी नीचे की फोल्डिंग एरिया 1 इंच की और ये मेरा पूरा पार्ट्स है निकर का। ऊपर का इलास्टिक का एक्स्ट्रा छोड़ दिया, यहाँ से चेस्ट, अ, हिप्स का थर्ड भाग लिया है, यहाँ से भी हिप्स का थर्ड भाग लिया है, ठीक है। ये वाला भी हिप्स का थर्ड भाग, ये वाला भी हिप्स का थर्ड भाग, 2 इंच का हमने राउंड शेप लगा दिया है। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। 4 फोल्ड में रख करके आप कटिंग करेंगे तो आपको दोनों पार्ट्स प्राप्त हो जाएंगे। पॉकेट के लिए देखिए यहाँ से मैं जहाँ हमारी इलास्टिक का एंड होता है वहां से 3 इंच नीचे और 6 इंच का हम पॉकेट लगाएंगे। तो यहाँ पे हम कट लगा देते हैं हल्के से।
तो मैंने हल्के हल्के यहाँ पे कट लगा दिए हैं, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। अब हम अपना पॉकेट यहाँ पे लगाते हैं। यहाँ पे मैंने वन इंच से लेते हुए इस तरह से पॉकेट के लिए ड्राइंग कर लिए हैं। अब इसकी कटिंग कर लेती हूँ। इसकी जो लेंथ है वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि हमने जो कितनी इसकी लेंथ ली है। तो हमने पॉकेट की लेंथ ट्वेल्व इंचेस ली है। तो ये एक पॉकेट हमारा कटिंग हो गया। इसी तरह से हम दूसरे पॉकेट्स की भी कटिंग कर लेते हैं अपनी जो बचा हुआ फैब्रिक है उसके ऊपर। तो यहाँ पे मैंने दोनों पॉकेट्स की कटिंग कर ली है। ठीक, एक साइड के दो पार्ट्स लेंगे और यहाँ पे हम अपने पॉकेट लगाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये वाला एक पार्ट्स ले लेते हैं और ये हमारी पॉकेट का पार्ट्स है। यहाँ पे हमने कट लगाया हुआ है, तो इस कट को हम यहाँ पे लगाएंगे। ये जो दोनों हमने कट के मार्क किए हुए हैं इनको आपस में यहाँ पे मिला देंगे। और
यहाँ पे हमारी फर्स्ट stitching हो गई है, यहाँ से यहाँ तक लॉक कर दिया। दूसरी साइड लेंगे इसी तरह से, और जो पॉकेट का दूसरा पार्ट्स है उसको इसी तरह से रख करके एक सिलाई ले लेंगे। ऊपर में आधा इंच रखा है सिलाई के लिए पॉकेट्स की, और इस तरह से मैंने इसकी stitching कर दी है। बस यहाँ से पक्का कर लिया है। अब कट लगाया हुआ है तो इस तरह से अंदर की ओर फोल्ड करके और एक ऊपर की सिलाई लगा लें। इसको आयरन से या नाखून से चीर लें, और चाहे तो एक सिलाई भी कर सकते हैं ऊपर की। इसी तरह से दोनों पार्ट्स को हमने चीर दिया है और इस तरह से पॉकेट्स के दोनों पार्ट्स दोनों साइड में लगा दिए हैं। अभी मैंने यहाँ पे ऊपर की सिलाई भी लगा दी है। अभी हमारा पॉकेट यहाँ पे स्टिच हो गया है इस तरह से। इसी तरह से ये भी हो गया है, इसकी भी ऊपर की सिलाई लगा देते हैं। ऊपर से आधा इंच का स्पेस छोड़ा हुआ है stitching के लिए। पॉकेट की जो सिलाई होगी ना, जिससे पॉकेट कवर हो जाएगा, तो वो आधा इंच का स्पेस हमने छोड़ा हुआ है ऊपर से, और जो नीचे का पार्ट्स है उसको भी हमने ओपन रखा हुआ है। तो इस तरह से एक सिलाई ले ले ऊपर की, और इसके बाद में हम पॉकेट्स की साइड्स जो है वो सिलाई कर देते हैं। पॉकेट्स को अलग रख लिया है और जो हमारा निक्कर का पार्ट्स है, लॉन्ग निक्कर, उसके पार्ट्स को नीचे से सिल देना है। और अब एक सिलाई आप पॉकेट्स की लगा लें। देखिए इस तरह से पॉकेट स्टिच हो गया। अब जो ऊपर से ओपन रखा हुआ है ना, यहाँ से लेकर के और एक सिलाई लगा दें। इस तरह से पॉकेट लग भी गया है और ये आ, कवर भी हो गया है। तो इस तरह से मैंने साइड में जिस तरह से वन पॉकेट स्टिच किया है उसी तरह से दूसरी साइड का पॉकेट भी मैं स्टिचिंग ले लूँगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसको स्टिच लेना है। यहाँ पे कट लगाया हुआ है, जहाँ तक कट है वहाँ तक इसकी स्टिचिंग लेकर के लॉक कर देते हैं। तो अब ये तैयार हो गया है एक साइड का पार्ट्स, और इसी तरह से हम दूसरी साइड का जो पार्ट्स है वो भी तैयार कर लेंगे। पॉकेट जहाँ से ओपन होता है और नीचे जहाँ तक इसकी लेंथ है वहाँ से ऊपर से इस तरह से आप लॉक कर दें। इसमें मैं आपको रबड़ और इलास्टिक और डोरी दोनों डाल करके बता रही हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने घर पे इस तरह से निकर आसानी से बनाए जा सकते हैं, जो कि जिनकी stitching अच्छी होगी और जो जल्दी से आ, सिलाई जो है वो खुलेगी नहीं। और जो रेडीमेड के होते हैं इन्हें आप पुराने फैब्रिक से भी स्टिच ले सकते हो। तो ये यहाँ पे बिल्कुल तैयार है पॉकेट। इसी तरह से हम दूसरी साइड भी तैयार कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी दोनों साइड्स तैयार हैं पॉकेट्स लग करके, और एक इस तरफ है तो दूसरी इस तरफ है। बस अब हम मिडिल सेंटर की stitching लेंगे। बीच की जो हमारी आसन की सिलाई है उसको इस तरह से आप स्टिच ले लो। तो आसन की सिलाई तो नॉर्मली सीधी ही होती है, तो आप आसन की इस पार्ट्स को इसमें और इस पार्ट्स को इसमें इस तरह से एक सिलाई ले लो। मेन इसके अंदर पॉकेट्स लगाना और इलास्टिक लगाना ही सबसे महत्व है। बाकी जो नॉर्मल सिलाइयाँ हैं वो कोई भी कर सकता है, यानी फिर भी स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको इसमें दिखाया है ताकि जो नई है, जो नई गर्ल्स हैं वो अच्छी तरह से stitching कर सके।
तो दोनों आसन की हमने यहाँ पे stitching ले ली है आगे पीछे की। आसन का पार्ट्स stitching लेने के बाद आप डायरेक्टली जो नीचे की फोल्डिंग है उसको कर लें, जितना भी आप चाहते हो। मैंने यहाँ पे टोटली वन इंच रखा हुआ है, तो वन इंच को हमने इस तरह से डबल फोल्डिंग करके नीचे से इसको फोल्ड कर देते हैं। नीचे से फोल्ड करके आप इसको आयरन कर लें, वरना कटिंग करके कि आपको कितना फोल्ड करना है, दोनों आपके जो पैर हैं वो बराबर भी होनी चाहिए और आपकी stitching भी अच्छी होनी चाहिए। तो देखिए मैंने दोनों साइड से इसको स्टिच कर दिया है। अब जो बीच की जो पाइचे की सिलाई है उसको डायरेक्टली सीधा स्टिच कर देते हैं। तो ये हमारे नीचे के पैरों की stitching हो गई है और नीचे से ये कंप्लीट हो गया है। अब हम ऊपर जो इसमें इस इलास्टिक लगाएंगे वो सिलाई है, तो वो ज़रूर आप अच्छे से देखें ताकि आप भी जब इलास्टिक लगाएं या भी तो आपको भी बहुत आसानी हो। जैसे हमारी कमर है थर्टी फोर, तो यहाँ पे मुझे ट्वेंटी नाइन या थर्टी इंच का इलास्टिक लेना होगा, तो यहाँ पे मैं थर्टी साइज़ का ले रही हूँ। जितनी भी आपकी कमर हो उससे चार इंच कम आप इलास्टिक लें और इस तरह से हम इसको दो इंच, जैसे इलास्टिक की चौड़ाई सवा इंच है तो आप टू इंच की एक गढ़ लगा लें पूरे निक्कर के राउंड में, और टू इंच का मैंने फोल्ड कर दिया है। और अब जो बीच का पार्ट्स है आप देख सकते हैं, आप इस तरह से जांच लें, इलास्टिक हमारा पूरा बिल्कुल आना चाहिए। तो लगभग दो इंच तक मिडिल सेंटर को मैंने ऐसे ही फोल्ड कर दिया ताकि वहाँ से मैं ओपन भी रख सकूँ इलास्टिक जो इंसर्ट करना है इसके अंदर। तो इस तरह से ऐसे फोल्ड करके अगर आप लगाएंगे ना तो आप, आपको इलास्टिक डालने में बहुत ही आसानी होगी। तो इस तरह से मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। तो हमारी फोल्डिंग यहाँ पे, ऊपर की साइड की, इलास्टिक के साइड की कंप्लीट हो गई, आप देख सकते हैं। अब हम इसके अंदर इलास्टिक इंसर्ट करेंगे, तो इलास्टिक को पिन से कवर कर लें और इसके अंदर इस तरह से जो हमने खुला रखा है टू इंच का, उसकी सहायता से इस तरह से देखिए अंदर इंसर्ट कर देंगे। बहुत आसान है। जैसे इलास्टिक की चौड़ाई सवा इंच की है तो यहाँ पे हमने जो, निक्कर का फोल्डिंग है वो डेढ़ इंच की रखी है ताकि इलास्टिक बराबर में आसानी से इंसर्ट हो जाए। तो ये हो गया है यहाँ पे इंसर्ट। और पूरा इंसर्ट लेने के बाद में, इसको इंसर्ट करने के बाद में और इसकी stitching ले लेंगे। तो इस तरह से आपको इसको सील देना है, एक के ऊपर रख करके, और इसको बिल्कुल पक्का कर देना है। तो चार पांच सिलाई से आप इसको पक्का कर लें इलास्टिक को, और इसको बिल्कुल पक्का करने के बाद, लॉक करने के बाद इस तरह से अंदर की ओर सारा इंसर्ट कर दें। अब ये अंदर इंसर्ट हो गया तो आप ऊपर की सिलाई भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऊपर की सिलाई भी लगा दी है। अब ऊपर की सिलाई लगाने के बाद क्या होगा कि एक सिलाई आधा इंच ऊपर तक लगानी है और एक सिलाई आधा इंच नीचे लगानी है। बीच का जो पौन इंच होता है ना, वो लगभग आपको, क्योंकि टोटल डेढ़ इंच है तो पौन इंच लगभग बीच में रह जाना चाहिए, तो उससे आपको डोरी डालने में आसानी होगी। तो इस तरह से देखिए, दोनों हाथों से रबड़ के ऊपर जब हम सिलाई करेंगे तो हमें दोनों हाथ ओपन चाहिए होंगे, तब हम रबड़ के ऊपर की सिलाई निकाल पाएंगे। तो इस तरह से दोनों हाथों को ओपन रख करके मैंने और क्वार्टर क्वार्टर इंच के लगभग सिलाई लगी, क्योंकि अगर आधा इंच की सिलाई भी कर लेंगे ना तो बीच में हम डोरे नहीं डाल पाएंगे। तो बीच का हिस्सा मैंने रखा है डोरी डालने के लिए, और ऊपर और नीचे क्वार्टर क्वार्टर इंच की मैंने एक एक सिलाई कर दी है, ताकि रबड़ जो है अपनी जगह पे फिक्स रहे और हम इसके अंदर डोरी भी इंसर्ट कर सकें। तो अब जो बीच का सेंटर है ना, वहाँ से और थोड़ा सा हम खोल लेते हैं, जो सिलाई होती है ना उसको खोल करके और आप इस तरह से डोरी इंसर्ट कर सकते हो। एक सुइये की सहायता से मैं यहाँ पे डोरी इसके अंदर इंसर्ट कर रही हूँ और बहुत आसानी से हो जाएगी। रबड़ के पास पास में ये डोरी भी रहेगी। तो इसी तरह से आप रबड़ की और डोरी वाला और जो निक्कर है वो अपने घर पे तैयार कर सकते हो बहुत आसानी से। मैंने आपको यहाँ पे ओपन पॉकेट लगाना भी बताया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। मोस्टली बस ये जो इलास्टिक लगाना यही महत्व होता है, तो इसका मैंने बहुत इजी तरीका आपको बताया है। तो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें। इसी तरह से अपने घर पे जो है वो तैयार करें निकर। और आज की वीडियो में।